Concentration, Concentration, Concentration जब हम छोटे थे तब माबाप कहते थे कि ध्यान से काम करो, पढ़ाई पर ध्यान दो स्कूल गएं तो टीचर ने कहा कि ध्यान से concentrate होकर पढ़ाई करो वरना एक्जाम में fail हो जाओगे आफिस गए हैं तो बॉस ने कहा कि काम पर ध्यान दो मन लगा कर काम करो वरना काम से बाहर निकाल लूगा और तो और मन को सांत और चिंता को दूर करने के लिए डॉक्टर ब्रेंड बूश्टर के पास आया यानि मेरे पास आये तो मैं भी यही कहने लगा कि अपने और चेतन मन की सक्ति आत्म सक्ति और स्प्रिच्वल पाउर को बढ़ाने के लिए ध्यान करो सांसों पर ध्यान दो आध्या चकर पर कंस्रेट करो तुम्हें अनत सक्तिया प्राप्त हो जाएंगी पर क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर आपका मन सांध कब होता है आप चीजों पर कंस्रेट कब कर पाते हो और क्या कोई दूसरा ब्यक्ति आपको देख कर या बता सकता है कि आप कब किसी काम को कंस्रेट होकर कर रहे हो और कब नहीं कर रहे हो तो जवाब है नहीं कोई दूसरा प्यक्ति सिर्फ आपको देख कर या नहीं बता सकता कि आप किसी चीज को concentrate होकर कर रहे हो या नहीं कर रहे हो तो अब सवाल यह उड़ता है क्या कि आपके रहें किसी चीज पर 100% concentrate कैसे करें और आज आप इस वीडियो में इसी का जवाब जानेंगे मैं आपको वह बेश तरीका बताऊंगा जिससे आप किसी भी चीज पर 100% concentrate कर करें उसे बड़ी आसानी से पूरा कर सकते हैं लेकिन उससे पहले यह जान लेना जरूरी है कि concentration क्या होता है क्योंकि जो करना है उसके पहले उससे जानना जरूरी है तभी तो आप वह कर पाओगे जो आप करना चाहती हो 100% concentration ही वह वस्था होती है जब आप अपने मन के किसी भी stage में यानी चेतन और चेतन या अचेतन मन में अपने विचारों को डाल कर उसे reality में बदल सकते हैं concentration वह वह वस्था होती है जब आप अपने किसी भी कार में अपने सारे sense के साथ जुड़े रहते हैं आप उसी कार में present होते हैं और आपके सारे sense आपके brain तक उस काम से संब्दित विचार पहुचाते रहते हैं अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और concentrate हैं तो आपके सारे सेंस आपके चेतन और चेतन मन तक पढ़ी गई हर एक बात को पहुचाते रहते हैं जिससे जब आप दुबारा कंसर्टेट होते हैं तो आपको हर एक चीज 100% याद आने लगता है अब वो चाहे परिच्छा हाल हो या फिर किसी सामने स्पीच देना हो जब भी आप अपना कोई भी काम, कंसर्टेट यानि एक आगजित होकर करते हो अपने इस सारी उर्जाओ से एक काम पर लगा देते हो, केंदरित कर देते हो तब आप उस काम को सबसे अलग और बेहतर धन से कर पाते हो कंसर्टेशन पाउर बढ़ जाने के बाद, आप के अंदर सिल्फ कॉन्फिदेश और आपकी विल पाउर भी बढ़ने लग जाती है आप सबसे अलग पोजिटिव डिरेक्शन में सोचन लग जाते हो आप हर एक चीज को एक अलग नजरिये से देख पाते हो आपने आइंस्टीनर स्वामी वेकानन के दिमाग और उनकी एकागरता की छमता की धेर सारे किस्टे सुने होंगे स्वामी वेकानन जो 700 पेजों की किताब बड़ी आसानी से मात्र दो से तीन घंटे में ही याद कर लेते हैं सिर्फ एक अकरता की छमता और अपनी बुद्धी की ताकत से बेहतर कंसर्टेशन से आप उन तमाम कामों को प्रभवी डंग से उसी तरीके से अंजाम दे पाओगे जिस तरह से आपने उसे करने का विचार किया है आप किसी भी विशे को एक बार में ही पढ़ कर याद कर सकते हो हम सबी के दिमाग में लॉखुन निूरांस मौझूद होते हैं जब भी आपके दिमाग में कोई भी विचार आता है तब एक एक निूरांस तक सिगनल पहुँचने लग जाता है और जैसे जैसे आपकी मन में और भी विचार आते जाते हैं अलग लग विचारों की नियूरांस एक्टी हो जाते हैं और आपका ध्यान भटकने लग जाता है जादे तर लोगों के साथ ऐसा होता है कि जब भी वह किसी काम को करते हैं या पढ़ाई करते हैं तो उनके दिमाग में उस काम से अलग विचार आने लग जाते हैं और आपकी अस्फलता का यह एक बहुत बड़ा कारण है लेकिन जब आपका मन सही माइने में का गर्चित होगा तब आपके दिमाग के कौन सी इंडरांस को कब एक्टिव होना है और किसको नहीं होना है इस पर आपका पूरा नियंतर होगा अर्थात काम के समय में आप उन बातों को अपने दिमाग में आने से रोग पाओगे जिसकी आपको जरुरत नहीं है यानि जैसा ही आपके दिमाग में मोबाइल का खयाल आएगा आप तुरंथ ही बेरियल लगा दो जब भी आप कंसर्टेट रहोगे तो आपके दिमाग में ऐसे विचार जैसे ही आएंगे आप तुरंथ एलर्ट हो जाओगे और ऐसे विचारों को तुरंथ रोग कर तुरंथ अपने विशय पर आजाओगे और इस तरीके के लगातार प्रेक्टि से आप धिरे-धिरे एक समय ऐसा आएगा जब आपको कोई बेरियल लगाने की जुरत नहीं पड़ेगी आपका दिमाग, आपका उचेतन मन स्वतही आपकी दिमाग में बेरियल लगाएगा आप पढ़ाई करोगे, सिर्फ पढ़ाई करते रोगे आप किसी चीज के बारे में सोचोगे तो सिर्फ उसी ही चीज के बारे में विचार आपकी दिमाग में आएगा, बाकी कोई नहीं ऐसा सिर्फ डीप कंसर्टेशन की अवस्था में होता है डीप कंसर्टेशन की एक अवस्था ये भी होती है कि यदि आप पढ़ाई करते समय कंसर्टेशन की डीप अवस्था में चले जाते हो तो आपको बुक में लिखे सब्दों के अलावा कोई भी चीज सुनाई या दिखाई नहीं देती है जैसे जब आप कोई मूवी देखते हो तब आप पूरी तरीके से उस मूवी के सीन से जुड़े रहते हो इसलिए मूवी देखते समय आपको डर आपकी आखों में आशू भावना उत्पन होने लगती है ऐसे ही जब आप अपने फेवरेट गाने सुनते हो तो भी आप एक कंसेंट्रेशन के अवस्था में आते हो अगर आप फोकस यानी कंसेंट्रेशन पावर को बढ़ाना चाहते हो तो आपको कुछ बातों का विशेश ध्यान देना पड़ेगा और उसकी सांस साथ मैं जो आपको टेकनिक बताने जा रहा हूँ उसका इस्तमाल करना पड़ेगा आपको कुछ ही दिनों में एक बेतिन रिजल्ट मिलने लगेगा किसे भी बेक्ट के पास ऐसी कोई भी तकनीक नहीं है जिसे आप उप्योग करो और उसी दिन से ही आपकी कंसेंट्रेशन पावर बढ़ जाए ऐसा नहीं हो सकता है कंसेंट्रेशन एक हैबिट है जिसे आपको लगातार प्रिक्टिस के जरिये ही अपने अंदर विक्सित करना पड़ेगा लेकिन अगर हम थोड़ी सी जागरुपता के साथ कुछ अभ्यास करें तो कुछी दिनों में आपके अंदर एक चमतकारी प्रड़ाम देखने को मिलने लगेगा मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ क्योंकि कंसेंट्रेशन आपकी सुभाविक आदत है कंसेंट्रेशन की डीप अवस्था एक छोटे बच्चे के अंदर दिखाई देती है और इसका प्रमाड उसकी आखे उसकी दिन चर्या उसका हस मुख चहरा बताता है लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है उसके सामने अलग-अलग तरीके के डिस्टेक्शन आने लगते है और उसका दिमाग उन सब चीजों के लिए हैविश्वल हो जाता है उसका उचेतन मन उन सभी कामों के लिए आधी हो जाता है लेकिन अगर आप कुछ आदते अपने जीवन में अपनाने लग जाएं तो आप पुना ही वही कंसर्टेशन अवस्था पा सकते हैं जो एक छोटे से बालक के अंदर होती है चीजों को जल्दी याद करने की चीजों को जल्दी समझने की आदत अपनी कंसर्टेशन पाउर बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको जो करना है वो है प्रजेंट में रहने की आदत आप पढ़ाई कर रहे हो तो सबसे बड़ी दिक्कत या आती है पढ़ाई करते समय आपके दिमाग में अलग-लग तरीके के खयाल आने लगते हैं आपको उसे तुरंथ ही रोक देना है दूसरी आदत में आपको करना ये है कि आपको चीजों को उसी रूप में देखना है जैसे वे हैं जैसे अगर मैं कहूं कि आप इस फूल को देखो तो आप सिर्फ फूल को देखो उस सम्बंधित कोई भी विचार अपने दिमाग में मत आने दो अगर आपके दिमाग में अभी आता है तो लगातार प्रिक्टिस के जरिये उसे रोकने का प्रियास करो कोछी दिनों में आपका सबकॉंसेस माइंड इसके लिए हैविचल हो जागा और आप हर चीज को उसी के रियल रूप में देख पाएंगे हमारा दिमाग सबसे पहले डिस्ट्रेक कैसे होता है ये चान लेते हैं जैसे आप कोई किताब पढ़ने के लिए बैठ हो उसमें मोबाईल से संब्धित कोई विचार आया प्यार से संब्धित कोई विचार आया उन्ट से हाथी संब्धित कोई विचार आया तो आपका दिमाग उस सब्दों पर ज़्यादा कंसेट हो जाता है और उससे संबंधित तरह तरह के विचार आपके दिमाग में आने लगते हैं और थोड़ी दिर में ही आप खयालों में चले जाते हो ऐसा लगभर लगग 95% लोगों के साथ होता है आप पढ़ने के लिए बैठते हो थोड़ी दिर में मोबाइल की नोटिफिकेशन आती है आपका ध्यान तुरण उधर जाता है और आप डिस्टेक हो जाते हो किसे भी काम को करते समय कंसर्टेशन पाउर बढ़ाने के लिए आपको ध्यान देना पड़ेगा अपने खान पान पर आपको साइद यह नहीं पता होगा कि आपके पेट को आपका दूसरा दिमाग भी कहा जाता है और किसे भी काम में फोकस या कंसर्टेट कर पाने में इसका बहुत ही बड़ा रोल होता है तो सबसे पहले आपको इस पर ध्यान देने की जुरत है आप संतुलित आहर लें, आप पोस्टिक भोजन करें और ब्यायाम ज़रूर करें इससे आपके दिमाग के सेल्स एक्टिव होने लगते हैं और कहा जाता है कि अच्छे सरीर में ही अच्छे मन का वास होता है इसलिए पने सरीर पर विशेज ध्यान दें कंसर्टेशन पावर बढ़ाने के लिए अगला तरीका है कि आप ऐसे गेम खेलें जिसमें आपको कंसर्टेश करने के आउसकता पड़ती होगी जैसे सुडोकू या फिर पजल से रिलेट कोई गेम सतरंज या फिर मिमोरी बूस्टर गेम ऐसे बहुत सारे गेम इंटरनेट पर पड़े हैं आप उसे रोज खेलने के प्रेक्टिस करें और गेम खेलना ब्रेन के लिए एक एकसरसाइस से कम नहीं है इसे लगातार रोज करें कंसर्टेशन पाउर बढ़ाने में आपके नीद का बहुत बड़ा रोल होता है इसलिए हमें सब पूरी और अच्छी नीद लें देर तक आप Zero Thought Stage में रहें तो इस Stage की आदर डालने के बाद जिस भी काम को करने के लिए बैठेंगे आप 100% उससे जुड़े हुए रहेंगे अगर आपको नहीं पता कि Zero Thought Stage में कैसे जाय जाता है तो मैं उसका लिंक डिस्कुसन बॉक्स में दे देता हूं या फिर उस वीडियो को आप उपर दिये गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक करें हमें कमेंट करके बताएं और ऐसे जानकारी भरी वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक मिलते हैं अगले इंफर्मिटिव वीडियो के साथ नमस्कार